हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे हिंदी व्याकरण से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि आपके आगामी परीक्षाओं के लिए हेल्पफुल और इम्पोर्टेंट रहेंगे। तो दोस्तों बने रहिए वीडियो के अंत तक। तो शुरू करते हैं। आपका आज का पहला प्रश्न है, ब्रज भाषा का विकास किससे हुआ है? ब्रज भाषा का विकास हुआ है शौरसेनी से। और जो ब्रज भाषा है ये आती है आपकी पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत। ठीक है। दूसरा प्रश्न है, राजभाषा का सही अर्थ है। राजभाषा का सही अर्थ है सरकारी कार्यालयों में प्रयुक्त होने वाली भाषा, और हिंदी जो है वो हमारी राजभाषा ही है। तीसरा प्रश्न है, निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द द्रव्यवाचक संज्ञा के अंतर्गत रखा जाएगा? इनमें से जो आपका सोना है वो आपका द्रव्यवाचक संज्ञा के अंतर्गत रखा जाएगा। चौथा प्रश्न है, यथा समय में कौन सा समास है? यथा समय में समास है आपका अव्ययीभाव समास। अव्ययीभाव समास की बात करें तो इसको पहचानने की ट्रिक है दोस्तों कि जो आपका प्रत्येक उपसर्ग वाला शब्द, मतलब जिसके आगे आपका उपसर्ग लगा होगा वहाँ आपका अव्ययीभाव समास हो जाएगा। जो यथा समय में है वहाँ भी आपका यथा उपसर्ग है, इसलिए यह अव्ययीभाव समास हो जाएगा। पांचवा प्रश्न है, संज्ञा के कितने भेद हैं? संज्ञा के दोस्तों कुल पांच भेद होते हैं। वे कौन-कौन से होते हैं? तो वह होते हैं आपके व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा, समूहवाचक संज्ञा, द्रव्यवाचक संज्ञा और आखिरी होती है आपकी भाववाचक संज्ञा। तो पांचों आपको बिल्कुल याद रखनी है। छठा प्रश्न है, रचना की दृष्टि से शब्दों के कितने भेद हैं? रचना की दृष्टि से शब्दों के भेद हैं तीन। और कौन-कौन से हैं? रूढ़, योग रूढ़ और यौगिक। ठीक है, रूढ़, योग रूढ़ और यौगिक, तीनों आपने बिल्कुल याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रस भरा में कौन सा तत्पुरुष समास है? यहाँ पूछा गया आपका तत्पुरुष समास। रस भरा का अगर अर्थ निकाले तो यह हो जाएगा आपका रस से भरा, से, और से किसकी विभक्ति होती है? तो ये होती है आपकी करण की विभक्ति। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा करण तत्पुरुष। आठवां प्रश्न है, तुम अपने काम में सफल रहो कौन सा वाक्य है? तुम अपने काम में सफल रहो यह वाक्य है आपका इच्छावाचक वाक्य। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नौवां प्रश्न है, दोपहर में कौन सा समास है? दोपहर में समास हो जाएगा दोस्तों द्विगु समास। और इसको पहचानने की ट्रिक है कि जो आपका प्रत्येक मतलब अगर अंक आ जाए, मतलब नंबर आ जाए कुछ आगे से, जैसे चौराहा, दोपहर, नवरत्न, नौ, तो इसमें आपके हो जाते हैं हमेशा द्विगु समास। तो इसी प्रकार दोपहर में हो जाएगा आपका द्विगु समास। ठीक है।
दसवां प्रश्न है, कपीस में प्रयुक्त संधि का नाम है। कपीस में प्रयुक्त संधि आपकी दीर्घ संधि, option number B right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सदैव में प्रयुक्त संधि का नाम है। दोस्तों सदैव में जो संधि हो जाएगी वो हो जाएगी आपकी स्वर संधि, और स्वर संधि के अंतर्गत देखें तो इसमें हो जाएगी आपकी वृद्धि संधि। ठीक है। बारहवां प्रश्न है आपका, दिग्गज का सही संधि विच्छेद क्या है? दिग्गज का संधि विच्छेद होगा दोस्तों दिग् धन गज, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। तेरहवां प्रश्न है, कौन सा शब्द तत्सम शब्द है? आपने तत्सम बताना है तो जो गोधूम है वो आपका तत्सम शब्द है, और तत् गोधूम का तद्भव शब्द होता है गेहूं। ठीक है। चौदहवां प्रश्न है, दो या दो से अधिक शब्द से मिलकर बने नए सार्थक शब्द को क्या कहते हैं? दो या दो से अधिक शब्द के मिलकर बने नए सार्थक शब्द को कहा जाता है आपका समास। Option number D right answer हो जाएगा। पंद्रहवां प्रश्न है, यथार्थ का विलोम शब्द है। यथार्थ का विलोम शब्द होता है दोस्तों कल्पित। ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों ये थी आपकी आज की इंपॉर्टेंट वीडियो। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो एक लाइक कर दीजिए, चैनल पे नए तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Okay, thank you.